न्यू यूनिट स्टार्ट होती है transister modelling. Transister modelling पढ़ने से पहले हमें ट्रांजिस्टर के बारे में थोड़ा रिकैप करना पड़ेगा, जो हम सेकंड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर में काफ़ी पढ़ चुके हैं। ट्रांजिस्टर एज एन एम्पलीफायर पढ़ा था हमने फोर्थ सेमेस्टर में, उसे रिकैप करते हैं रफली। जैसे ये हमारा क्या है डायग्राम है ट्रांजिस्टर एज एन एम्पलीफायर। इसमें हमने क्या है इनपुट वोल्टेज दिया था और हमें क्या है एम्पलीफाइड होकर आउटपुट वोल्टेज मिला है। इनपुट दिया था हमने, हमें आउटपुट मिला है। इसमें क्या है, ये हमारा कपलिंग कैपेसिटर है, ये हमारा क्या है एमीटर बाईपास कैपेसिटर है, ये हमारा वोल्टेज डिवाइडर बाइजिंग लगा करी हुई है, और ये हमारा क्या है ट्रांजिस्टर है, एनपीएन ट्रांजिस्टर है। कैपेसिटर का यूज़ क्या क्या है यहाँ पर, कपलिंग कैपेसिटर का यूज़ है कि डीसी को ब्लॉक करना और एसी को अलाउड करना। यहाँ पर पोटेंशियल डिवाइडर बाइजिंग लगी हुई है, ये बेस्ट मेथड है हमारा बाइजिंग का। ये बाइजिंग करते हैं, बाइजिंग हम इसलिए करते हैं जिससे हमारा क्यू पॉइंट स्टेबल रहे। इसका हमारा क्या है एमीटर बाईपास का वर्क है हमारा करंट को अलाउड करना, मतलब कि करंट को पास करना। इसमें हमें आउटपुट कैसे मिलेगी, पहले हम इसका डीसी एनालिसिस करेंगे, फिर इसका एसी एनालिसिस करेंगे, दोनों का सुपरपोजिशन करेंगे और हमें क्या है आउटपुट मिल जाएगी। डीसी एनालिसिस करके हमें क्या है क्यू पॉइंट मिलेगा और क्यू पॉइंट मिलेगा। वो डीसी एनालिसिस एसी एनालिसिस हम फोर्थ सेमेस्टर में पढ़ चुके हैं, तो हम यहाँ पर पढ़ते हैं सबसे पहले एसी एनालिसिस पढ़ते हैं। एसी एनालिसिस करने से पहले कुछ रूल्स पढ़ लेते हैं, इसे एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले हमारे जो डीसी सोर्स है सारे, हम उन्हें शॉर्ट सर्किट कर देंगे। जो भी हमारे डीसी सोर्स हैं इन सबको क्या है हम शॉर्ट शॉर्ट सर्किट कर देंगे। शॉर्ट सर्किट का मतलब हम क्या है इन्हें ग्राउंडेड कर देंगे। फिर उसके बाद हमारे जो कैपेसिटर है यहाँ पर कैपेसिटर को हम क्या है शॉर्ट सर्किट कर देंगे। इट्स मीन एक वायर से हम क्या है उन्हें रिप्लेस कर देंगे। उसके बाद हमारे क्या है ये हमारे लीनियर लीनियर सर्किट में हमारा कन्वर्ट हो जाएगा, बट हमारा एक सर्क एक सर्किट ऐसा रह जाएगा जो हमारा लीनियर नहीं है, तो उसको क्या है हम इक्विवेलेंट सर्किट से रिप्लेस कर देंगे। इस सर्किट को जो इक्विवेलेंट सर्किट से रिप्लेस करेंगे इसको ही हम क्या कहते हैं transister modelling कहते हैं। देखते हैं हम इसे शॉर्ट सर्किट कैसे करें करते हैं। देखो ये रूल्स पढ़े थे हमने, डीसी सोर्स सबसे पहले क्या है डीसी सोर्स को शॉर्ट सर्किट करेंगे, फिर कैपेसिटर को शॉर्ट सर्किट करेंगे और उसके बाद ट्रांजिस्टर को रिप्लेस कर देंगे इक्विवेलेंट सर्किट से। इसे क्या है ये हमारा कैपेसिटर है, इसे एक वायर से रिप्लेस करेंगे, इसे एक वायर से रिप्लेस करेंगे, इन्हें हम ग्राउंडेड करेंगे, इट्स मीन पोटेंशियल ज़ीरो करेंगे, इसे ग्राउंडेड करेंगे, इसे ग्राउंडेड कर देंगे। जब यहाँ से ग्राउंडेड हुआ ये ग्राउंडेड हो जाएगा और ये भी हमारा क्या है ग्राउंडेड हो जाएगा। हमारा सर्किट कुछ इस तरीके से मिल जाएगा हमारा। ये हमारे सब क्या है ये वा, ये वायर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। ये हमने ग्राउंडेड किया, जब इसे ग्राउंडेड करेगा तो ये इसके ये हमने ग्राउंडेड किया, ये सब अगर हम ग्राउंडेड करेंगे तो ये क्या है हमारे पैरेलल में पहुंच जाएंगे और ये हमारे इधर। तो इस तरीके से हमारा ओवरऑल सर्किट इस तरीके से मिल जाएगा। फिर इन तीनों का हम क्या है इक्विवेलेंट निकालेंगे, तो हम इक्विवेलेंट इधर हमने शो कर दिया और ये हमारा आरसी था। और इस सर्किट को ये क्या है हमारे ये सब हमारे लीनियर सर्किट है, ये सब हमारी क्या है, लीनियर सर्किट है, लीनियर ही इनपुट है, आउटपुट है, resistance, equivalent resistance, cap, collector resistance है। और ये हमारा क्या है, जैसा कि हम जानते हैं ट्रांजिस्टर क्या होते हैं, हमारे नॉन लीनियर ट्रांजिस्टर होता है। तो इस सर्किट को हम रिप्लेस करेंगे एक सर्किट से जिसमें हमारा रेजिस्टेंस भी होगा, वोल्टेज भी होगा। तो उस सर्किट को हम क्या कहेंगे, इक्विवेलेंट सर्किट से रिप्लेस करेंगे, तो उस मेथड को हम क्या कहेंगे, transister modelling. Transister modelling क्या होता है? Transister modelling हमारी वो टेक्निक होती है, वो प्रोसेस होती है जिसमें हम क्या करते हैं, रिप्लेस करते हैं इक्विवेलेंट सर्किट को, जिससे हमें क्या मिले, एसी कैरेक्टरिस्टिक मिले। एसी कैरेक्टरिस्टिक जैसे हमने पढ़ा था, ये एसी कैरेक्टरिस्टिक मतलब हमें वोल्टेज गेन मिल जाएगा, वोल्टेज करंट गेन मिल जाएगा, इनपुट इम्पीडेंस, आउटपुट इम्पीडेंस, जो भी हमारा सर्किट था उस सर्किट के कॉरेस्पॉन्डिंग, जो हमारा लास्ट सर्किट है इस सर्किट के कॉरेस्पॉन्डिंग हमें क्या है, करंट गेन मिल जाएगा, वोल्टेज गेन मिल जाएगा, इनपुट इम्पीडेंस, आउटपुट इम्पीडेंस मिल जाएगा। That's all about transistor modelling.